हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आज के वीडियो में हम समझेंगे General anesthesia और Local anesthesia के कंपैरिजन। दोनों में हम देखेंगे क्या डिफरेंस होता है, और जो मेडिकल फील्ड से हैं, डेंटल फील्ड से हैं, उनके लिए तो हेल्पफुल है ही, साथ साथ जो फील्ड से नहीं हैं, जो पेशेंट्स हैं, उनके लिए भी हेल्पफुल है। क्योंकि जनरली जब बात होती है एनेस्थीसिया की, Local anesthesia जब देना होता है डेंटल प्रैक्टिस में, और कन्वर्सेशन में अगर हम बोलते हैं कि Local anesthesia आपको देना है, तो पेशेंट कई बार बोलते हैं कि सर Local आप क्यों दे रहे हैं, आप कोई अच्छा वाला दीजिए। तो देखिए, Local anesthesia जो है उसका Local या ब्रांडेड से कोई लेना देना नहीं है। अभी हम समझेंगे ये क्या है। चलिए शुरू करेंगे। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो इसे आपको आगे शेयर कर देना है। चलिए समझते हैं। मैं हूँ डॉक्टर Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry. समझते हैं तो हम आज बात कर रहे हैं General anesthesia और Local anesthesia का कंपैरिजन हम करेंगे इस वीडियो में। तो देखिए, सबसे पहले डेफिनेशन, यहाँ कुछ पॉइंट्स मैंने लिखे हुए हैं तो आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाएगा, क्वेश्चन भी आपका एक रेडी हो जाएगा। तो देखिए डेफिनेशन पहले देखिए, reversible loss of all sensation and consciousness. General anesthesia में जितने भी सेंसेशन है और कॉन्शियसनेस जो है वो भी इसमें चली जाती है, सभी लॉस ऑफ ऑल सेंसेशन, ये आपको ध्यान में रखना है। और Local anesthesia में reversible loss of sensation in restricted area, जहाँ पर हमें ज़रूरत है वहाँ पर ही एनेस्थाइज करेंगे, उतनी ही जगह को एनेस्थाइज करेंगे, इसीलिए इसको Local बोला जाता है। देखिए Local मतलब जितनी जगह हमें ज़रूरत है, जैसे हम डेंटल फील्ड में अगर कर रहे हैं तो उतनी जगह को हम ब्लॉक कर लेंगे जहाँ वर्क करना है, और ये ओवरऑल बॉडी के लिए है, जहाँ पर भी हमें वर्क करना है किसी एक जगह पर, तो वहाँ पर हम एनेस्थाइज करते हैं, सुन करते हैं, उसको हम बोलते हैं Local anesthesia. तो Local और ब्रांडेड से इसका कोई लेना देना नहीं है। अब देखिए General anesthesia में ऑल सेंसेशन एंड कॉन्शियसनेस, पूरी बॉडी ही एनेस्थाइज हो जाती है, सुन हो जाती है। और दोनों में रिवर्सिबल लॉस आपको याद रखना है। यहाँ से आप डेफिनेशन बना सकते हैं। रिवर्सिबल लॉस मतलब कुछ समय के लिए है, फिर वापस से पेशेंट नॉर्मल हो जाएंगे। चलिए आगे समझते हैं। साइट ऑफ एक्शन कहाँ पर काम करता है। तो जो General anesthesia है वो हमारे CNS पर काम करता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, क्योंकि जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम में काम करेगा तभी पूरी बॉडी को एनेस्थाइज कर सकते हैं। तो साइट ऑफ एक्शन कहाँ है एनेस्थेटिक्स का? CNS, central nervous system में। और ये Local है, एक लोकलाइज जगह में, इसीलिए पेरिफेरल नर्व्स पर वर्क करेगा। जितने भी पेरीफेरी पर नर्व है, जिस भी ऑर्गन पर हम वर्क कर रहे हैं, जहाँ पर भी उसकी पेरीफेरी में जो नर्व है उनको ही एनेस्थाइज करेगा। तो साइट ऑफ एक्शन हो गया CNS, central nervous system और पेरिफेरल नर्व्स। अब आते हैं एरिया ऑफ बॉडी मतलब कहाँ पर वर्क करता है, एरिया ऑफ बॉडी एनेस्थाइज। जैसे हमने डेफिनेशन में देख लिया है तो अब आपको ये इजी हो जाएगा। देखिए एरिया ऑफ बॉडी क्या होगा, होल बॉडी, पूरी बॉडी को ही एनेस्थाइज कर देता है, जैसा हमने डेफिनेशन में देखा। और Local anesthesia रेस्ट्रिक्टेड एरिया, ये भी डेफिनेशन में हमने देखा। तो Local anesthesia से अब आपको क्लियर है, Local मतलब रिस्ट्रिक्टेड एरिया, सॉरी जो लोकलाइज जगह है जहाँ पर हमें वर्क करना है वो, और General मतलब पूरी बॉडी की हम बात करें, पूरी बॉडी को हम एनेस्थाइज कर देंगे। अब आगे चलते हैं। फोर्थ, कॉन्शियसनेस कैसा होता है इसमें, कंप्लीटली लॉस्ट, पूरी कॉन्शियसनेस पेशेंट की चली जाती है, कॉन्शियस नहीं होते हैं, बेहोश पेशेंट हो जाते हैं। अब इसमें Local anesthesia में अनअल्टर्ड रहती है, जो कॉन्शियसनेस है अनअल्टर्ड रहती है, मतलब पेशेंट कॉन्शियस रहते हैं, जो वर्क कर रहे हैं पेशेंट देख सकते हैं, समझ सकते हैं, बात कर सकते हैं, उनको पता होता है। बस जहाँ पर उन्हें एनेस्थाइज किया गया है, जहाँ पर सुन किया गया है, वहाँ पर उन्हें कुछ फील नहीं होगा, पेन नहीं होगा। और ये डेफिनेशन में भी है, reversible loss of sensation in a restricted area specially pain, ये आप लिख सकते हैं इसमें स्पेशली पेन, इसमें पूरा कॉन्शियसनेस जाता है, इसमें स्पेशली जो पेन है वो हो जाता है Local anesthesia में। चलिए, तो कॉन्शियसनेस पूरी कंप्लीटली लॉस्ट हो जाएगी, इसमें अनअल्टर्ड रहेगी, पेशेंट कॉन्शियस रहते हैं। अब आगे समझते हैं fifth, care of vital function. तो ये इसी से जुड़ा हुआ है कॉन्शियसनेस से। अब जब पेशेंट कंप्लीटली लॉस्ट हो गई है कॉन्शियसनेस, तो केयर ऑफ वाइटल फंक्शन से यहाँ पर मतलब क्या है, वाइटल साइंस जो हमारे होते हैं, मतलब जो ब्रीदिंग है, जो पल्स रेट है, जो ब्लड प्रेशर है, ये हमें मेज़र करते रहना पड़ता है। जो टेम्परेचर है इसमें रिक्वायर्ड है केयर ऑफ वाइटल फंक्शन, जो वाइटल फंक्शन है क्योंकि पेशेंट अनकॉन्शियस है इसलिए हमें मेज़र करना पड़ता है। सारी चीज़ वाइटल साइंस आपको मैंने बता दी, जो टेम्परेचर है, हमारी ब्रीदिंग है, रेस्पिरेशन रेट है, बीपी है, ब्लड प्रेशर और जो पल्स रेट है, ये हमें पूरी प्रोसीजर, जो भी सर्जिकल प्रोसीजर चल रही है उसकी पूरी प्रोसीजर के समय हमें मैनेज करते रहना पड़ता है, चेक करते रहना पड़ता है। तो care of vital function required होते हैं, इसमें यूजुअली not required, क्योंकि Local anesthesia है, एक जगह पर हम वर्क कर रहे हैं, तो जनरली ये सारी चीज़ें मेज़र करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। कुछ केसेस में ज़रूरत पड़ सकती है, यूजुअली इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन इसमें रिक्वायर्ड है, इसमें आपको करना ही पड़ेगा General anesthesia में। अब देखिए आगे चलते हैं। पुअर हेल्थ पेशेंट, अगर कोई पेशेंट है जिसकी जो हेल्थ है वो अच्छी नहीं है, कमज़ोर पेशेंट है, तो उनमें ये रिस्की होता है। जो General anesthesia है थोड़ा रिस्की होता है, लेकिन Local anesthesia ऐसे पेशेंट में सेफर है, जो इनमें हम कर सकते हैं, सेफ साइड है। अगर ज़रूरत है तो Local anesthesia देकर किया जा सकता है, लेकिन General anesthesia देना है थोड़ा रिस्की है जो पुअर हेल्थ पेशेंट है उन पर। चलिए आगे समझते हैं।
Sixth, use in non cooperative patient. अब ऐसे पेशेंट होते हैं जो कोऑपरेट नहीं कर पाते, जो इंजेक्शन से डर है या फिर सर्जिकल प्रोसीजर करते समय नहीं करने देते हैं, उनमें क्या है पॉसिबल। जो General anesthesia है उनमें हम प्रोसीजर्स कर सकते हैं। एक बार पेशेंट को General anesthesia दे दिया, बॉडी पूरी सुन हो गई, कॉन्शियसनेस चली गई, तो फिर आप कोई भी प्रोसीजर करिए पेशेंट को पता नहीं चलेगा। तो जो नॉन कोऑपरेटिव पेशेंट है उनमें पॉसिबल है General anesthesia देकर वर्क करना, लेकिन ये इसका डिसएडवांटेज है, Local anesthesia में पॉसिबल नहीं है, not possible, क्योंकि पेशेंट कॉन्शियस है तो वो वर्क आपको नहीं करने देंगे। तो ये एक डिसएडवांटेज भी आप बोल सकते हैं। अब आगे चलिए, प्रिफर्ड फॉर, किसके लिए प्रिफर्ड करते हैं? तो General anesthesia जब पूरी बॉडी ही सुन कर रहे हैं, कॉन्शियसनेस नहीं रह रही है, तो ये किसके लिए रिक्वायर्ड होता है? मेजर सर्जरी के लिए प्रिफर्ड हम करते हैं। इसके बाद जो Local anesthesia है ये माइनर सर्जरी, कोई भी बड़ी सर्जरी होगी, जैसे आपने देखा भी होगा, हम पूरी बॉडी की बात करें, पूरे ऑर्गन में, जैसे डेंटिस्ट्री की बात करें तो जो फेशियल फ्रैक्चर हैं, मैंडिबल फ्रैक्चर हैं, इन सब के लिए भी General anesthesia के अंडर किया जाता है, जो मेजर सर्जरीज हैं। और जो छोटी सर्जरीज है बॉडी में कहीं भी किसी भी ऑर्गन में, तो इसमें माइनर सर्जरी के लिए प्रेफर किया जाता है Local anesthesia को। तो ये कुछ पॉइंट है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जो General anesthesia और Local anesthesia का जो कंपैरिजन है। और भी पॉइंट्स बना सकते हैं, जैसे कि स्पेशलाइजेशन, जैसे हम General anesthesia अगर किसी को पेशेंट को देना है तो हमें एनेस्थीसियोलॉजिस्ट की ज़रूरत होती है, क्योंकि वाइटल साइंस मैनेज करना है। अगर एक सर्जन, एक डॉक्टर सर्जरी परफॉर्म कर रहे हैं तो जो एनेस्थीसियोलॉजिस्ट हैं वो General anesthesia को मैनेज करते हैं, जो वाइटल साइंस हैं उनको मैनेज करते हैं पूरी सर्जरी के समय। जो Local anesthesia है इसके लिए आपको एनेस्थीसियोलॉजिस्ट की ज़रूरत नहीं है। जो डॉक्टर हैं, जो अगर डेंटल फील्ड की हम बात करें तो डेंटिस्ट हैं, तो Local anesthesia देकर वर्क करते हैं। तो एक पॉइंट चाहे तो आप और जोड़ सकते हैं स्पेशलाइजेशन की, इनमें एनेस्थीसियोलॉजिस्ट की ज़रूरत है, इसमें स्पेशली ज़रूरत नहीं है, अलग से ज़रूरत नहीं होती। तो ये था हमारा General anesthesia और Local anesthesia का कंपैरिजन। होपफुली आपको समझ में आया होगा और इसको आप ऐसे ही पॉइंट्स में याद कर लेंगे तो आपके लिए ईजी होगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा है तो लाइक करना है और शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने ग्रुप्स में वीडियो को शेयर कर दीजिए। कमेंट सेक्शन में अगर बताइए वीडियो कैसा लगा और किन टॉपिक पर और वीडियोस आप देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। चलिए जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.